हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है 15 अक्टूबर 2022 और आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे UP B.Ed counselling 2022 के बारे में कि फेज़ टू में कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं और आज फेज़ टू का अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितने बजे तक अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा और आपको कैसे चेक करना है और फीस आपको फाइनल वाली फ़ीस जो है कब तक जमा करना है, ऑनलाइन जमा होगी या ऑफलाइन जमा होगी। और आज से यानी कि पंद्रह अक्टूबर से फेज़ थ्री की काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितनी रैंक से कितनी रैंक तक वालों की आज से काउंसलिंग स्टार्ट होगी, कब रजिस्ट्रेशन होगा, कब चॉइस फिलिंग करना होगा, अलॉटमेंट रिजल्ट कब आएगा एंड फाइनल फीस आपको कब पे करनी पड़ेगी फेज थ्री की। तो संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। तो ओके, चलिए यहाँ पे देख सकते हैं। और जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। चलिए, ये आज की अपडेट है, थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ कि बीएड काउंसलिंग इकतीस हजार विद्यार्थियों ने सीट बुक की है। ये फेज टू का है। यहाँ पे देख सकते हैं रोहेलखंड विश्वविद्यालय की ओर से कराई जा रही बीएड काउंसलिंग के दूसरे चरण में अब तक जो है बत्तीस हजार तीन सौ पचास विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया है। विद्यार्थियों ने अभिलेख अपलोड किए। विश्वविद्यालय के मीडिया प्रभारी डॉक्टर अमित सिंह ने बताया कि इकतीस हज़ार छः सौ अट्ठारह विद्यार्थियों ने बीएड कॉलेजों में जो है सीट बुक करा ली है। फेज़ टू की हम बात करें तो टोटल इकतीस हज़ार छः सौ अट्ठारह अभ्यर्थी या विद्यार्थी सीटें बुक किए हैं और फर्स्ट फेज़ में जो है यानी कि फेज़ वन में जो है पच्चीस हज़ार, तो अभी तक मान के चलिए कि बावन से तिरपन हज़ार, ये एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं है, इसे नीचे भी हो सकता है ऊपर भी जा सकता है। तो बावन से तिरपन हज़ार अभी कुल मतलब हुए हैं, सीटें लॉक हुई हैं। ओके, तो इस बार मैं बता दूं बहुत सारे लोगों को कॉलेज मिलेगा, बहुत सारे लोगों को कॉलेज मिलेगा जिनकी स्टेट रैंक ज़्यादा भी थी, ठीक है, चार पाँच लाख भी थी, उनको भी कॉलेज मिल सकता है। तो आप सभी को पता चल गया कि फेज़ टू में कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं। और आज मैं बता दूं, आज इसका अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा फेज़ टू का। यहाँ पे डेट आप लोग देख सकते हैं, ये डेट है पंद्रह अक्टूबर को करीब छः से सात बजे शाम को आपको जो है इसका अलॉटमेंट रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। कैसे चेक करना है, जैसे आप लोग अपना एडमिट कार्ड रिजल्ट ठीक है डाउनलोड किए थे ना, उसी तरह रजिस्ट्रेशन एंड पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा अलॉटमेंट रिजल्ट का, अलॉटमेंट रिजल्ट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग उसमें क्लिक करेंगे तो उसमें अगर आपको कॉलेज मिला होगा तो व्यू का ऑप्शन आएगा, आप लोग कॉलेज की डिटेल देख लीजिएगा। फिर I accept का ऑप्शन आएगा, I accept मतलब जैसे उस कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो I accept करना है। अगर एडमिशन भी नहीं लेते हैं ना तब भी आपका पाँच हज़ार पैसा वापस नहीं आएगा, तो एडमिशन आपको लेना ही पड़ेगा भाई। और फीस यहाँ पे देख सकते हैं सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, इन चार दिनों के अंदर आपको अपनी बकाया फीस जमा करना पड़ेगा, ठीक है, ऑनलाइन फीस कटवाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात हो गई है फेज़ टू के बारे में। और आज से जिनकी स्टेट रैंक मैं बता दूं दो लाख एक से साढ़े तीन लाख के बीच में है, उनकी फेज़ थ्री में काउंसलिंग होगी। कब से स्टार्ट होगी? आज से भाई रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आज से। और कल से आप लोग चॉइस फिलिंग भी कर सकते हैं। सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस तक आप लोग चॉइस फिलिंग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद बीस को एक दिन और मौका दिया जा रहा है चॉइस फिलिंग का, और इक्कीस को पता चल जाएगा आपको कौन सा कॉलेज मिला है। बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस को आपको अपनी बकाया फीस जमा करनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद फेज़ फोर की काउंसलिंग जो है स्टार्ट होगी इक्कीस अक्टूबर से, ठीक है। तो ये जब और डेट नज़दीक आ जाएगी तो मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। आप सभी को पता चल गया कि फेज़ टू में कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए और अलॉटमेंट रिजल्ट कब आएगा, अलॉटमेंट रिजल्ट आपको कैसे चेक करना है, फीस आपको कब तक जमा करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता दिया हूँ। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी यूपी बीएड काउंसलिंग की अपडेट रहेगी, टेट सीटेट की अपडेट रहेगी, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much.